ये उक्लास लकेजी, सब्चक्ट रेट बच्चवापका इंदी, तो इसमें देखे, पेज नमबर 19, तो इसमें मैं आपको क्या पढ़ा रही थी, तीन अक्षर वाले सब्द, तो ये मैंने कुछ इसमें से पढ़ा दिया, तो इसमें देखे, ज़े लिखा है, पढ़ कर वो ल अभ्यास करो, लिखना भी है, पढ़ना है और आपको लिखना भी है, तीक इसमें मैंने आपको अभी तक क्या क्या पढ़ाए है नहर नहर, पहर पहर, सहर, सहर, लहर, लहर, जहर, जहर पावान, पावन, भावान, भावन, हावान, हावन, आमान, अमान, नमान, नमान दगार, डगर, मागार, मगर, अगार, अगर, नागार, नगर, सफल, सफल गगान, गगन, मागान, मगन, लागान, लगन, मदन, बादन, बदन तो बच्चों देखें मैंने इहां तक आपको यह चालाइन सबको बतायी थी आप दिखें आज आगे बढ़ते हैं यहाँ पर दिखें, यहाँ से आज आपका स्टाड है अटको अटक, लटक, लटक, मटक, जटक, जटक, चटक नरम, नरम, गरम, सरम, महा को महक, चहक, चहक तो देखें बचें इस तरीके से आपको इनती लाइन आपको पढ़नी है चाहिए जो आप पहले पढ़ चुके हैं उनको भी आपको पढ़ना है तो यहाँ से यहाँ तक आपको क्या करना है इनको पढ़ना है तो देखें आगे मैंने आपको यह होंबक दिया है इसमें आज आपको क्या करना है जितनी मैंने दो लाइन्स आपको पढ़ाई है अटक, लटक, माटक, जटक, चटक, नरम, गरम, सरम, महक, चहक इन लाइन्स को क्या करना बच्चे आपको अलग-अलग करके लिखना है एक बार तो मैंने क्या करा था आपको अक्षरों को मिला के आपको लिखना था आज आपको क्या करना है जो सब्द बना है उनको अलग-अलग अक्षरों में लिखना है जैसे आपक देखाओ अटक तो प्लस टौ प्लस को लौ प्लस टौ प्लस को मौ प्लस टौ प्लस को जो प्लस टो प्लस को चो प्लस टो प्लस को नो प्लस रो प्लस मो गो प्लस रो प्लस मो सो प्लस रो प्लस मो मो प्लस हो प्लस को चो प्लस हो प्लस को इस तरीके साथ आपको यही काम करना है तो यह दो लाइन जो मैंने आपको पढ़ाई थी यहां से यहां और इनको अलग-अलग अप्छोर में आपको करके आज लिखना है और यह जो यह लाइन्स मैंने जितनी पढ़ा रहे हैं नहर से और सहद तर ओके तो आपको क्या करना है इनको स्वरिंग चहक नहर से और चहक तक आप उसको पहले पढ़ेंगे उसके बाद ही सुमब को करेंगे